Welcome friends. दोस्तों, अगर आप Peperomia या Baby Rubber Plant पर ऑथेंटिक जानकारी चाह रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। मैं हूं आपका दोस्त home gardening made easy, एक ऐसा चैनल जहां मैं आपसे शेयर करता हूं गार्डनिंग से रिलेटेड साइंटिफिक और कंप्लीट जानकारी बिना किसी फेक इन्फो के। तो इस जॉय राइड में अंत तक बने रहिए। दोस्तों, यह पौधा देखने में एक छोटे से रबर प्लांट के जैसा ही लगता है, लेकिन वास्तव में यह रबर प्लांट है नहीं, यह एक Peperomia है। इसका पौधा काफ़ी बुशी और कॉम्पैक्ट होता है। इसकी पत्तियां गोल, मोटी-मोटी, चमकदार होती है। कुछ पत्तियों में जैसे वेरीगेशन भी आया हुआ है। वेरीगेशन का मतलब ये सफ़ेद धारियाँ हैं जो इनकी पत्तियों में हैं। ये बहुत ही हार्डी पौधा है और ओवर watering और अंडर watering दोनों को सह लेता है। अगर आप बिगिनर्स हैं तो ये पौधा आपको ज़रूर रखना चाहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ इसकी सॉइल, इसके गमले का सिलेक्शन, इसकी sunlight, watering, फर्टिलाइजिंग और प्रोपगेशन के बारे में आपसे चर्चा करूंगा। दोस्तों, किसी भी पौधे के लिए गमले के साइज़ का सिलेक्शन उसके रूट सिस्टम पर डिपेंड करता है। अगर किसी पौधे का रूट सिस्टम छोटा और शैलो होता है तो हम उसके लिए छोटा गमला ही लेते हैं। तो पेपरोमियास के भी रूट सिस्टम छोटे होते हैं, तो इसके लिए आपको चार से पाँच इंच चौड़ा गमला ले लेना है जो कि तीन से चार इंच गहरा हो। मैंने इसे इस रसगुल्ले के छोटे से डब्बे में लगाया हुआ है और अगर आपके पास ऐसा ना हो तो किसी बड़े डब्बे को काट करके भी आप उसे लगा सकते हैं। तो आइए अब जान लेते हैं कि इसकी सॉइल कैसी होगी। दोस्तों, इसकी सॉइल बिल्कुल पोरस होगी जिसमें पानी बिल्कुल भी रुकना नहीं चाहिए। तो ऐसी मिट्टी बनाने के लिए आप लगभग आधी क्वांटिटी में बालू या मोटी रेत ले लें और उस पर थोड़ा सा कंपोस्ट, थोड़ी सी मिट्टी अगर आपके पास है तो कोकोपीट, और अगर आपके पास परलाइट भी है तो थोड़ा सा परलाइट मिला करके सॉइल को बना लीजिए। अगर आपके पास कोकोपीट और परलाइट नहीं भी है तो भी आप ज़्यादा मात्रा में सैंड को लेकर के आप सॉइल को तैयार कर लीजिए। जहाँ तक sunlight की बात है दोस्तों, तो अगर आप नॉर्थ इंडिया या साउथ इंडिया के गर्म प्रदेशों में रहते हैं तो इसे आपको बिल्कुल भी सन में एक्सपोज नहीं करना चाहिए। इसे आपको छांवदार जगह पर ही रखना चाहिए या ऐसी जगह पर रखना चाहिए जहाँ सुबह की एक आध घंटे की डायरेक्ट धूप इन्हें मिलती हो। और अगर ऐसी जगह ना हो तो आप इसे कंप्लीट शेड में किसी ब्राइट जगह पर, किसी खिड़की के पास जहाँ पर डायरेक्ट सूरज की रोशनी ना पड़ती हो, ऐसी जगह पर इसे रख सकते हैं। दोस्तों, अगर आपका पौधा पतला पतला लंबा सा हो चला है और इसकी पत्तियां दूर दूर हो गई हैं और जो वेरीगेटेड Peperomia की पत्तियों के वेरीगेशन भी ख़त्म हो रहा है, यानी कि उसकी वाइट स्पॉट्स कम हो रहे हैं, तो आप ये समझ जाइए कि आपका पौधा ज़्यादा छाँव में है। और इसके विपरीत अगर आपके पौधे के पत्तियां ब्राउन हो रही हैं, ज़्यादा वाइट हो रही हैं और पौधा मुरझाया सा रहता है, तो आप समझ लीजिए कि आपने इसे या तो डायरेक्ट sunlight में रखा हुआ है या बहुत ज़्यादा ब्राइट जगह पर रखा हुआ है। दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि किसी भी पौधे की watering को समझना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। तो अब आइए इसकी watering को समझते हैं। दोस्तों, ये दोनों पेपरोमियास थोड़े से ड्रॉट रेजिस्टेंट हैं, यानी कि अगर ये कुछ दिन सूखे में भी रहेंगे तब भी ये मरने वाले पौधे नहीं हैं। तो आप इनको पानी थोड़ा कम ही दिया कीजिए। अगर आपके यहाँ ज़्यादा गर्मी ना पड़ती हो तो चार पाँच दिनों में एक बार पानी दीजिए, और अगर आपके यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो तीन चार दिनों में एक बार पानी दे करके देखिए। और कुछ दिनों के watering के बाद ही जो दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि पौधा चल रहा है या नहीं है। अगर उसकी ग्रोथ अच्छी है तो पानी के शेड्यूल को मेंटेन कीजिए। गर्मियों में पानी इसी तरह से दीजिए और ठंडियों में पानी का अंतराल और थोड़ा बढ़ा दीजिए। दोस्तों, watering बेसिकली हमारे potting soil पे ही डिपेंड करेगी। अगर potting soil जल्दी सूख रही है तो हमें जल्दी जल्दी पानी देना पड़ेगा, और अगर वो potting soil ऐसी है जो कुछ समय तक गीली रहती है तो थोड़ी watering की भी हमें फ्रीक्वेंसी कम करनी पड़ेगी। अपने Baby Rubber Plant को बुशी बनाने के लिए आपको टाइम टाइम पे इसकी प्रूनिंग भी करनी होगी। प्रूनिंग करने से इस पर नई डालियाँ आएंगी और डालियाँ भी थोड़ी मोटी हो जाएंगी, पौधा भी बुशी हो जाएगा। अब प्रूनिंग करने से आपको एक फ़ायदा यह भी है कि आपको प्रोपगेशन के लिए न्यू प्लांट्स बनाने के लिए आपको मटेरियल मिल जाएगा। तो आइए प्रोपेगेट करना भी सीख लेते हैं। तो ये हमने ऊपर से इसको प्रून किया हुआ है और इस डाली को मैं एक दिन के लिए ऐसे ही छांव वाली ठंडी जगह पर छोड़ दूंगा ताकि इसका जो चोट है वह भर जाए। अब एक बहुत ही छोटे से कंटेनर में या बहुत छोटे से प्लास्टिक के गमले में आप जो है भुरभुरी मिट्टी, सूखी रेतीली मिट्टी ले लीजिए और उसी में इस पौधे को लगा करके हल्का सा पानी ऊपर से दे करके छांव वाली जगह पर रख दीजिए। दोस्तों, इन पौधों को आप इनके पत्तों से भी प्रोपगेट कर सकते हैं। जी हाँ, पत्तों से भी आप नए पौधे बना सकते हैं। आपको इनके पत्तों को रेतीली मिट्टी में या कोकोपीट में थोड़ा सा परलाइट मिला करके लगाना है और कुछ ही महीनों में इनमें जड़ें भी आ जाएंगी और नई शूट्स भी आ जाएंगी, जैसा कि यहाँ पे आई हैं। इनमें जड़ें आ चुकी है और ये कटिंग अब लग चुकी है। माफ़ कीजिएगा दोस्तों, थोड़ा सा कैमरा आउट ऑफ फोकस हो गया है।
अब आप इन कटिंग्स को वीडियो में पीछे दिखाए हुए तरीके से छोटे छोटे प्लांटर्स में प्लांट कर लीजिएगा और इस तरह से आप अपने एक प्लांट से बहुत सारे बेबी रबर प्लांट्स बना सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों, इस जॉय राइड को आपने उतना ही एंजॉय किया जितना कि मैंने इसे बनाते हुए किया। अगर आपको ऐसे ही जेन्युइन कंटेंट पर जेन्युइन वीडियोस देखने हैं तो इस वीडियो को ज़रूर से एक लाइक they दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर से मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक पौधे लगाते रहें और खुश रहें। Good bye, take care and जय हिंद।